नमस्कार दोस्तों, स्वागत हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चनल में दोस्तों आज हम आपको करेले के कुछ स्वास्त लाब के बारे में बताएंगे स्वाद में कड़वा लगने वाला करेला हमारी सेहत के लिए काफी लाबतारी होता है इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन A, B, C, करोटीन, लूटीन, आइरन, पोटेसियम, मैगनीसियम और मैगनीज आधी तक तो पाय जाते हैं करेले के सेवन से कई सारी बीमारियों को काफी हद तक दूर किया जा सकता है जिनें भूख ना लगने की समस्या है उन्हें करेले का सेवन करना चाहिए ये भूख को बढ़ा कर पाचन सक्ष को सुधरने में मदद करता है इसके साथ ही बलड सुगर के रोग्यों के लिए तो यहां किसी रामबार से कम नहीं है पहला है बलड सुगर को कंट्रोर करें आजकल अनियमिक खान पान और खराब लाइफ इस्टाइल के चलते लोगों को कई सारी समस्या तेजी से उभर रही है इसमें से बलड सुगर भी है जो बेहद ही गंभीर विमारी है यह अपने साथ कई रोगों के होने की समभावना को बढ़ा देता है करेला बलड सुगर को कंट्रोर करने में काफी असरकारी है इसमें इंसुलिन के गुर पाये जाते हैं जो बलड सुगर को बढ़ने से रोपते हैं अगला है पेट के कीड़े को दूर करें पेट में कीड़े होने पर कई सारी समस्या हो जाती है ऐसे में करेला के सेवन से ये समस्या खत्म हो सकती है और हमारा पाचनतंत्र मजबूत होता है साथी गैस, अपच के अलावा अन्य समस्या भी दूर हो जाती है अगला है कोलेस्टाल को करें भाग दोड भरी जिंदगी में दिल से जुड़ी बीमारियों का भी खत्रा पढ़ता ही जा रहा है जब कोलेस्टाल का इस तर बढ़ जाता है तो दिल की बीमारी का खत्रा अधिक हो जाता है ऐसे में करेले का सेवन करने से पोलेस्टाल लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है अगला है इम्मुनिटी को मजबूत करें इम्मुनिटी अगर मजबूत है तो किसी भी बीमारी होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं जिनका immunity कमजोर है उन्हें अपनी डाइट में करेले को आइड करना चाहिए ये हमारी immunity को मजबूती पुर्दान करने में बहुत ही मदद करता है अगला है मोटापा फाइबर से भरपूर करेला मोटापे को भी कम करने में मदद करता है साथी ये सरीर में मौदूद खराप अधार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है